Hello and welcome to Global Academy. आज है ट्वेंटी फोर्थ मई 2020। देखते हैं आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए होगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहाँ से इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। So let's begin with the first question. Which country has recently won online Nations Cup FIDE chess dot com? हाल ही में किस देश ने FIDE chess dot com online Nations Cup जीता? तो ये ऑनलाइन नेशंस कप चाइना ने अभी हाल ही में जीता चेस में। तो चाइना ने जीता है तो चाइना से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। नेक्स्ट ईयर 2020 में एशियन यूथ गेम्स चाइना के अंदर खेली जाएंगी। नाइनटीन्थ एशियन गेम्स 2020 ये भी चाइना के अंदर ही खेली जाएंगी और इनका मास्किट है small triplet. Then Asia Para Games 2022 ये भी चाइना के अंदर खेलेंगी, खेली जाएंगी और इनका मास्किट है फाइव फाइव। तो ये तमाम चीज़ें आपको याद रखनी है। तो फिडे चेस डॉट कॉम ये ऑनलाइन खेला गया है। तो देखते हैं फीडे ये क्या चीज़ है। F I D F I D यानी the Federation International de Echecs is an, ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। That connects the various nation chess national chess federations. तो बहुत सारे चेस फेडरेशंस को, नेशनल चेस फेडरेशंस को कनेक्ट करती हैं and acts as the governing body of international chess competition. और इनकी एक गवर्निंग बॉडी बनती है और वेरियस कंपटीशंस भी ये गवर्न करती है। हेडक्वार्टर इसका लॉसेन है स्विट्ज़रलैंड। प्रेसिडेंट यहाँ के अर्केडी डिवर्कोविच। इसकी स्थापना हुई थी 1924 पेरिस फ्रांस में। सीईओ इसके जॉफ्री डी बॉर्ग, मोटो जेंस उना सुमस और मेंबरशिप है इस वक्त इसके अंडर 189 नेशनल एसोसिएशंस। तो ये है logo. Next question, which country has become the world second largest manufacturer of personal protective equipment body cover? कौन सा देश व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई बॉडी कवर का दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता बना है? तो ये इंडिया बना है। अभी लॉकडाउन में ये इसका काफ़ी यूज़ हो रहा है इस प्रोटेक्टिव कवर का। ये है ये protective cover, personal protective cover. तो इसमें जो सबसे बड़ा इस वक्त मैन्युफैक्चरर है, नंबर वन पर है चाइना और नंबर टू इसका इंडिया बना है विद इन टू मंथ्स में। तो next question, who recently chaired the non aligned movement NAM health minister meeting through video conference? किसने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंस की माध्यम से गुटनिरपेक्ष आंदोलन यानी नाम स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की? तो ये की है मिस्टर ओगाटे शिरालियाव इनने की है। और ये हैं हेल्थ मिनिस्टर हैं अज़रबैजान के mister Oktay Shiraliyev, he is the health minister of Azerbaijan. इन्होंने ही इस नॉन अलाइंड जो मूवमेंट मूवमेंट है इनकी जो अभी हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंस मीटिंग हुई तो इनकी इनने ये इसके चेयरमैन रहे, चेयर इनने संभाली। The NAM summit is organised in a time when international community face pandemic. आज चूँकि लॉकडाउन है कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरा तमाम दुनिया में ये कोरोना वायरस पेंडेमिक फैला हुआ है, तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ये मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई और अज़रबैजान के हेल्थ मिनिस्टर ने इसके चेयरमैन रहे। तो नेक्स्ट इन्हीं से रिलेटेड नॉन अलाइंड मूवमेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। इसके जो फाउंडर है वो है Jawaharlal Nehru for India, Josip Broz Tito of Yugoslavia, Gamal Abdel Nasser of Egypt to promote and reinforce multilateralism. तो इन्होंने इसकी स्थापना की थी, ये इसके फाउंडर हैं, मेन फाउंडर, ये आपको याद रखना है। इसकी एस्टेब्लिश ये हुई थी एस्टेब्लिश 1961 में विद 25 मेंबर्स, फर्स्ट टाइम इनमें जुड़े थे। Currently non aligned movement has 120 members and 17 observer states. Chair इसकी इस वक्त अजरबैजान के पास, चेयरमैन इसके इल्हाम अलीयेव। हेडक्वार्टर्स का सेंट्रल जकार्ता इंडोनेशिया। चेयरपर्सन है Ilham Aliyev. Membership 120 member states, 17 observers and 10 international organisation भी इसके साथ जुड़ी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थे नॉन अलाइंड मूवमेंट से रिलेटेड तमाम important facts. Next question, the head of WTO has announced his resignation a year before his term expires. He will step down on 31st August 2020. विश्व व्यापार संगठन के प्रमुख डैश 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 इनका नाम बताना है, जिन्होंने अपने कार्यकाल की समाप्ति से एक साल पहले ही अपने इस्तीफे की घोषणा की है और वह इकतीस अगस्त को 2020 में अपना पद छोड़ेंगे। तो इनका नाम क्या है? रॉबर्ट एजेवेडो, ये इनका नाम, ये डब्ल्यूटीओ के हेड हैं। Head of World Trade Organization Robert Azevedo has announced his resignation a year before his term expires. He will step down on 31st August 2020. तो डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। कुछ important information regarding WTO, World Trade Organization, इसकी फुल फॉर्म है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है that is concerned with the regulation of international trade between the nations. अलग अलग नेशंस के दरमियान इंटरनेशनल ट्रेड उसको ये रेगुलेट करती है। हेडक्वार्टर इसका central William Rappard, Geneva, Switzerland. Membership है इसके साथ इस वक्त 164 मेंबर स्टेट्स। फॉर्मेशन हुई थी इसकी 1995 में, 25 ईयर्स एगो, और डायरेक्टर जनरल इसका रॉबर्टो एजिवेडो। तो ये है इसका logo. Next question, recently Who has banned the use of spit to brighten ball? हाल ही में किसने बाल को चमकाने के लिए थूक के इस्तेमाल को बैन लगाया है? अभी आपने देखा है क्रिकेट में जो बाउलर होते हैं वो बाल को अक्सर अपने कपड़ों से रगड़ते हैं या उसमें अपना स्वेट लगाते हैं, पसीना वगैरह लगाते हैं या उसको थूक लगाकर उसको चमकाने की कोशिश करते हैं ताकि बाल के ऊपर ग्रिप उनकी थोड़ी सी स्ट्रांग हो जाए और वो आराम से बाल को आगे अच्छे से उसको स्पिन कर पाएँ। तो इस चीज़ के लिए अभी ये जो इसमें थूक का भी इस्तेमाल किया जाता है, स्पिट का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसको बैन किया गया है। पहले ऑस्ट्रेलिया ने बैन किया था, अब इसको आईसीसी ने भी बैन कर दिया है, क्योंकि अभी आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से तो इसमें का परेशानी हो सकती है, वायरस के फैलने के चांसेस रह सकते हैं, इसलिए इसको बैन कर दिया गया है। तो यानी use of spit to brighten the ball. तो ये आईसीसी ने किया है। तो आईसीसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी फुल फॉर्म, ये एक world governing body of cricket है। इसकी स्थापना हुई थी 1909 में। चेयरमैन इसके शशांकर मनोहर, हेडक्वार्टर इसका दुबई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, सीईओ हैं के मनोज साहनी और फॉर्मेशन 1909, 110 साल पहले। ज़हीर अब्बास पहले इसके प्रेसिडेंट थे, लेकिन प्रेसिडेंटशिप वो इसको अबॉलिश किया गया है। तो लास्ट प्रेसिडेंट इसके ज़हीर अब्बास रहे हैं। Served as the last president of ICC in 2016, the position of president of ICC was abolished. तो प्रेसिडेंटशिप ये अबॉलिश की गई। तो ये थे कुछ important information regarding ICC. Next question, International Day for Biological Diversity IDB, it is celebrated every year on. अंतर्राष्ट्रीय विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस आईडीबी हर साल कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ट्वेंटी सेकेंड मई को। The day was declared by United Nation, और इसको डिक्लेयर किया था यूनाइटेड नेशन ने टू रेज अवेयरनेस और and increase understanding of biodiversity issues. जितनी बायोडाइवर्सिटी इश्यूज है उनसे रिलेटेड लोगों को अवेयरनेस <clears throat> लो, लोगों को अवेयरनेस रेज करना और अंडरस्टैंडिंग वगैरह इसके बारे में लोगों को देना, तो उस चीज़ को करने के लिए ये 22 मई को हर साल ये बायो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे मनाया जाता है। Next question, recently who became the new, new Director General of National Real Estate Development Council? हाल ही में National Real Estate Development Council के नए महानिदेशक कौन बना है? तो ये बना है राजेश गोयल, ये इसके डायरेक्टर जनरल बने हैं N R E D C के। तो इसके से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं। National Real Estate Development Council यानी N A R E D C O, it was established as a self regulating body in 1998। Headquarter इनका न्यू दिल्ली में, और की पीपल राजीव तलवार इसके चेयरमैन हैं और निरंजन हीरानंदानी ये इसके प्रेसिडेंट हैं।
Next question, which nation has included disputed territories of Kalapani, Lipulekh and Limpiyadhura in its new map? किस uh, राष्ट्र ने अपने नए नक्शे में कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा के विवादित क्षेत्रों को अपने मैप में शामिल किया है? तो ये नेपाल ने किया है। अभी काफ़ी बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है इंडिया और नेपाल के दरमियान, तो इसी दरमियान इन्होंने नेपाल ने इन तीनों जगहों को अपने मैप में इंक्लूड किया है, इन टेरिटरीज़ को, डिस्प्यूटेड टेरिटरीज़ को अपने मैप में इन्होंने शो किया है। Nepal's new political map shows Kalapani, Lipulekh and Limpiya Limpiyadhura under Nepal's territory और इसको अप्रूव किया था बाय नेपाल्स कैबिनेट रिसेंटली। और ये endorsement it comes amid Nepal's border dispute with India. तो ये नेपाल ने अपने इस मैप में इनको इंक्लूड किया है। नेपाल से रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं। ये है ग्लोब, ये यहाँ का इंडिया का मैप और इस जगह ये नेपाल है। कैपिटल एंड लार्जेस्ट सिटी है यहाँ की काठमांडू। प्रेसिडेंट यहाँ के बिंद्या देव भंडारी, प्राइम मिनिस्टर यहाँ के खाडगा प्रसाद शर्मा ओली, करेंसी यहाँ की नेपालीज रुपी। तो ये थे आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं हमने डिस्कस किए। जो भी नए व्यूअर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपके यूट्यूब चैनल के फर्स्ट पेज पर आपको मिल सके। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, आपके हर Competitive Exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं। Okay, thanks, best of luck and as always God bless.